Hello everyone, मैं Airbnb जन्यकासिट में आपका स्वागत करता हूँ तो आज का ये सेकंड वीडियो है और कल भी हमने एक वीडियो बनाया था और कल हमने राजस्तान भुगोल का पार्ट फर्स्ट हमने पड़ा आज ये पार्ट सेकंड है तो काफी मैतपूर्ण वीडियो होने वाला है सभी प्रतियों की प्रेक्षाओं के तैयारी कर रहे विद्यार्तियों के लिए और अब रोजाना आपको एक एक कलास मिलने वाली है तो आप सभी लोग सेसन को लाइक कर लेगे और चैनल को सब्सक्राइब कर लेगे तो सभी एक्जाम में पूछे जाने वाले कुश्चन एक्जाम औरियेंटेट कुश्चन चाहे लेब असिस्टेंट हो प्ट्टी दो जार बाइस हो या कोई भी एक्जाम हो सभी के लिए बहुत ही मैत्पूर्ण सेसन होगा तो सेसन को लाइक कर ले और आईए स्टार्ट करते हैं पहला कुश्चन आपके सामने है आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है खनीज राजस्तान भुगुल का जो अमारा टॉपिक है वो खनी से सम्मधित मैत्पूर्ण पुरसन है कल जो हमने पढ़ेते हैं बहुतिक परदेश पढ़ेते तो कल का सैसन जिसने नहीं देखा कल का वीडियो जिसने भी नहीं देखा आप लोग पहले जाके कल का वीडियो देखिए बहुत ही शांदर कुशन उसमें भी हमने पढ़ाये थे और आज के कुशन भी काफी मैत्पूर्ण होने वाले हैं चलिए सुरुवात करते हैं तो पहला कुशन आपके सामने है आर्थिक समिक्षा 2017-18 के अनुसार राजस्तान राज में कितने खनीजों का खनन हो रहा है आप्शन A है 81 आप्शन B है 37 आप्शन C है 101 और आप्शन D है 57 बताइए जल्दी से सभी विद्ध्यार्थी कॉमेंट करके बताएंगे कि क्या होगा इसका अनुसर आर्थिक समिक्षा 2017-18 के अनुसार राजस्तान राज में कितने खनीजों का खनन हो रहा है तो मैं आपको बताना चाऊँगा राजस्तान के अंदर 2015 में एक खनीज निती बनती है राजस्तान में 2015 के अनुसार एक खनीज निती बनती है कि राजिस्तान की राज्य खनीज निती क्या बनती है राज्य खनीज निती बनती है और उस खनीज निती के तहत जितने भी खनीजों का खनन किया जाता है उसके बारे में बताये गिया है तो राज्य खनीज निती 2015 के अनुसार 82 प्रकार के 82 प्रकार के खनीज पाये जाते हैं जिन में से 82 प्रकार में से 57 यानि Option D 57 57 प्रकार के खनीजों का खनन किया जाता है तो बहुत ही मैत्पूर्ण है ये और मैं आपको वापस से बताना चाऊँगा कि 2015 खनीजों के अनुसार या 2017 जो समिक्षा है आर्तिक समिक्षा उसके अरुसार राजिस्तान के अंदर जो खनीजों का खनन हो रहा है वो है 57 Option D Next Question राजिस्तान को खनीजों के द्रस्टी से भूगर्व विताओं ने किस नाम से फुकारा है तो राजिस्तान में बहुत जादा खनीजों का उत्पन होता है खनीजों का उत्पादन किया जाता है और इस कारण राजिस्तान को खनीजों का अजायब गर भी कहते हैं खनीजो का आजायब घर कहा जाता है ठीक है तो सबसे पहले आप आंसर कीजेगा कोशन नमबर टू का कि राजिस्तान को खनीजो की दरश्टी से भुगर्ब विरताओं ने किस नाम से पुकारा खानों का प्रदेश, खनीजो का संग्राले, बहु मुल्य खनीज प्रदेश या तो दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन भी खनीजो का संग्राले, यानि इसे राजिस्तान को खनीजो का अजायब घर कहा जाता है, नेक्स्ट कुशन, निम्न मैंसे सीसा जस्ता कहा निकला जाता है, बहुत अच्छा सवाल, लगा दो इस्टार छपेगा पेपर म और सेसन को सभी विद्यारती लाइक कर लेंगे, बहुत ही मैत्पून कुश्चन, खनीज से सम्मधी प्रसन मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, निम्न मैंसे सीसा जस्ता, जो सीसा और जस्ता है, यानि जो लेड, जो आपका लेड है, और इसके अलाबा जो जिंक है, ये कहां से निकाला जाता है, चार ओप्शन है, आपको बताना है क्या इसका राइट आंसर होगा, तो सभी विद्यारती इसका आंसर करेंगे कीजेगा, ओप्शन फर्ष्ट है, राजपूरा, धरीबस छेत्र, अंगूचा, गुलाबपूरा छेत्र, जावर छेत्र, या ओलफ दीज, तो दोस्तो मैं आपको बताना चाहूँगा, सीसा जस्ता, नौट करना, सीसा जस्ता कहां कहां प्राप्त होता है, राजिस्तान के अंदर, तो उदैपूर में होता है, किस में होता है दोस्तो, उदैपूर के अंदर होता है, उदैपूर में जावर, उदेबारी के अंदर हो पूरा दैरीबा भीलवाडा रामपूरा आगूचा इन सभी छेत्रों में सीशा और जस्ता का उत्पादन किया जाता है तो राइट आंसर क्या होगा कुश्चन नंबर थिरी का ओल अफ दीज यहां पर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा जी हम तो राजपूरा दरीबस छ जावर छेत्र इन सभी छेत्रों के अंदर सीशा और जस्ता का उत्पादन किया जाता है नेक्स्ट कुश्चन केशर पूरा पाटन तथा तलवाडा प्रिसिद हैं ये तीनों की तीनों क्यों प्रिसिद हैं एक तो केशर पूरा एक पाटन पाटन नागूर के अंदर है और चूना पत्तर में मैं आपको बताना चाहूंगा कि राइट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर केशर पुरा हो जाएगा पाटन हो जाएगा और तलवाडा हो जाएगा ठीक है आप लोग याद रखना नेक्स्ट कुशन आपके सामने यह रहा राजिस्तान में टंगिस्तन के बंडार किस दिली में मिले हैं तो सभी बच्चे सभी बच्चे जल्दी से कॉमेंट करके बताएंगे कि राजिस्तान में टंगिस्तन के बंडार किस हित्र में मिले हैं क्या होगा इसका आंसर पाली होग नाना कराब के अंदर मिले हैं ये पाली के अंदर है नाना कराब पाली के अंदर जगा है डेगाना नागूर के अंदर जगा है आबू आबू के आबू सिरोई हो जाएगा ठीक है न तो इन सभी छेत्रों में टंगिश्टन के बंडार मिले हैं फैल्सपार का सरवादिक अजमेर और भीलवाडा तो मैनली जो है अजमेरी इसका आंसर होगा अजमेर में फैल सबार का सरवादिक उतपादन किया जाता है दोस्तो अगला सवाल आप सभी के सामने है कि राजस्तान में सरवादिक जिपसम का बंडार रवस्तित है बहुत अच्छा सवाल है बताए जल् सर बीकानेर के अंदर जो है जिपसम का बंडारा होगा ठीक है तो भीया जिपसम का बंडारा यह जिपसम सबसे ज़्यादा मिलेगा जिपसम की अगर हम बात करें तो यह वो ही जिपसम है जिसे पीओपी बनता है ठीक है नाम तो यह आपका हो जाएगा कैलसियम सलफेट कैलसि प्रति बाड़ मेर होगा पैट्रोल घोटारू जैसल मेर होगा या कोईला बरसिंग सर बाड़ मेर होगा गलत आपको बताना है मतलब तीन सही है एक गलत है तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर पैट्रोल घोटारू जैसल मेर यह गलत है बाकि कोईला पलाना बीक नेर ब किया जाता है या all of these क्या होगा आंसर तो कुश्चन नमर 9 का यहां पर जो आंसर हो जाएगा वह जाएगा all of these option D बिल्कुल ठीक आंसर है राजस्तान में राजस्तान में पाइराइट किस जिलिम में मिलता है तो बहुत पाइराइट के बारे में पूछा गया है कि देता हूं कि देश के अंदर राजस्तान मतलब देश के अंदर जो है राजस्तान को किस-किस खनीज में एक अधिकार प्राप्त है कि जो भी उत्पादन होता है वो सिर्फ राजस्तान में होता है तो आप लोग नौट करना एक तो हो जाएगा जास्पर एक तो हो जाएगा एक हो जाएगा जैम, जैम का उत्पादन भी, गारनेट का हो जाएगा तो इसका उत्पादन जो है राजिस्तान में होता है राजिस्तान को जो है एक अधिकार प्राप्त है इसके अलावा सीसा जस्ता, टंगिस्टन, जिपसम हाना इन सब में राजिस्तान पर्थमिस्तान पर आता है तो इन चारों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सीसा और जस्ता सीसा और जस्ता में राजिस्तान नंबर वन पोजिशन पर है तो यहाँ पर एक अधिकार प्राप्त है तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपको बताना है तो जल्दी से आप कॉमेंट करके बताएं क्या राइट आंसर होने वाला है तो इसका राइट आंसर होगा उद्यपूर हो जाएगा नेक्स्त कॉष्चन है निमलिखित में से कौन सी मिस्र दातू है इन चारों में से कौन सी अलोए है या आपको बताना है अब आप बोलोगे सर यह जो ग्रोफिगा नहीं साइंस का कुश्चन है तो कोई बात नहीं, जो भी कुशन है, अच्छा कुशन है, पीतल होगा, जर्मल सिल्वर होगा, पारा होगा, कासा होगा, तो 14th का जो आंसर है, वो क्या हो जाएगा, कि निमलिखित में से कौन सी मिसर दातू है, यहाँ पर कुशन होना चाहिए, कि निमलिखित में से कौन सी म बताओ आप अंसर नहीं है तो पीतल मिस्ट्र गातु होता है को पर और जिंक्ड टूसर को बिल्कूल ठीक आंसर u आपने जल्दी से आंसर बताईए क्या हो का डे गाना एकदम ठीक है सैसन को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए बहुत इंपोर्टेंट कुश्चन मैं आपको पढ़ा रहा हूँ अगला सवाल ये रहा है नेच्ट कुशन अंगूचा गुलाबपूरा खनन छेतर निम्ड में से किन खनीजों के लिए जोड़े के लिए प्रसीद है वही कौन कौन से खनीज का यहां पर उत्पादन होता है तो 17 का राइट टांसर हो जाएगा एक तो जिंक हो जाएगा एक हो जाएगा लेड यानी सीसा और जस्ता तो मैंने आपको बताए था कि राजसंबंद, राजपुरा, धरीबा, मोचिय, अमगरा, जावर, देबारी यहां पर जो है सीसा और जस्ता का उत्पादन किया जाता है अगला सवाल जो मेगनीज है इस मेगनीज का यह जो MN इसका परतीक होता है मेगनीज का तो मेगनीज का सरवादिक उत्पादन किस जिले में होता है शिरोई में, टॉक में, बासवाड़ा में, अजमेर में दोस्तों जल्ली से बताए बहुत इंपोर्टेंट सवाल हर सवाल एक्जाम के दरिश्टी कौन से अत्यंत महत्पून है और इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारा का उपसंस ही बासवाड़ा नेक्स्ट कुशन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँआ कि कल सुबह मेरी शांदर लाइव क्लास होने वाली है सुबह आठ बजे रोजाना सुबह आठ बजे इस्टेटिक जीके की शांदर लाइव क्लास होती है बहुत ही शांदर कुशन्स में आपको पढ़ाता हूँ अभी तक आपने अनिकेड में learning app डाउनलोड नहीं किया प्ले स्टोर से तो कर लीजिए और SSC non-technical category में जाके मेरा नाम सर्च करो अरविंद कुंडारा मुझे फोलो कर लो और मेरी कलास का लिंक डिस्क्रिप्शन में है क्लिक करना कलास ओपन हो जाएगी अनलोक कोड लगाना जन्यून टैन जी एन यू आ यानि टैन इसका उप्योग कर सकते हैं नेक्स्ट कुशन कुशन नमर 19 के अगर हम बात करें गोठ मांगलोड जो जिपसम बंडार एवं खदानों के लिए सुप्रशिद है किस दिले में इस्तीत है नागोर में है गंगा नगर में है हनुमान ग खनन का छेतर नहीं है काला खुटा नहीं है राजपूरा नहीं है तिम्मा मोरी नहीं है या लीलवानी नहीं है तो दोस्तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो राजपूरा है और ये राजपूरा जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा जो रास संबंद में है न नाथरा की पाल में जो खनीज उत्पन किया जाता है तो 21 का राइट आंसर हो जाएगा लोहा आयस्क नेक्स्ट कुशन आपके सामने ये रहा एशिया का स्रेष्ट जस्ता और सीसा का आयस्क बंडार उपलब्द है तो ये तो आपको पता ही इसका राइट आंसर हो जाएगा राजसमन जिले के राजपुरा दरीवा में मतलब एशिया का सर्वस्रेष्ट सीसा आयस्क यहां पर आपको मिलेगा नेक्स्ट राजस्तान में अबरक इट उद्ध्यो केंद्रित है गंगा नगर में भीलवाडा में हनुमानगड में बासवाडा में जल्दी से बताए तो राइट आंसर हो जाएगा भीलवाडा क्या हो जाएगा दोस्तों भीलवाडा विस्ट का सर्वस्रेष्ट लिगनाइट लिगनाइट पाया जाता है लिगनाइट कोईले की एक जो है किस्म है जैसे की लिगनाइट हो गया बिटुमिनस हो गया तो लिगनाइट पाया जाता है पलाना जालीपा खारी मेड़ता रोड तो राइट आंसर हो जाएगा 24 का यहां पर option है पलाना गोटन इस्तान नागोर किसके लिए प्रिसीद है सीसा के लिए कोईले के लिए चूने के पत्थर के लिए तामा के लिए तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताओ राइट आंसर हो जाएगा चूना पत्थर तो ठीक है तो राजस्तान का जो नागोर का राजस्तान है गोटन नागोर वो फिरसीद देच चूने के पत्तर के लिए है नेक्स्ट कुशन तो राजस्तान की किस जिले में जिपस्वम का उत्पादन सरवाधिक होता है तो राजस्तान में टंगिस्टन दातु की खाने निम्न जिलों में से है तो इसका अंसर है एक तो जैपूर में दो सामें नेक्स्ट कुशन आपके सामने ही रहा कुशन नमर 31 जावर खान किस जिले में है जावर चांदी जावर जिले की चांदी बड़ी फैमस आपको बता है तो भई आपको बताना है जावर की खान किस जिले में है उदयपूर में है राजसंबंद में है चित्तोडगड में है मैं आपको प्रवाइड करवा रहा हूं जिसे कि आपकी प्रक्टिस हो जाए राजिस्तान जीके की और हम अलग अलग टॉपिक ले रहे हैं कल हमने बहुतिक प्रदेश पड़े आज हम पड़ रहे हैं खनीज खनीजों से सवाल डेफिरिटली बनता है वर्तमान में राजिस्त जिल बंडार की दरश्टी से राजिस्तान का जो जिला महत्पूर्ण होता जा रहा है वो क्या है तो इसका अंसर भी क्या हो जाएगा बाढ़ मेरी हो जाएगा नेक्स्ट कुशन निम्न खनीजों में से किसके लिए राजिस्तान को देश में एक अधिकार प्राप्त है तो राजिस्तान में खनीजों से राजिकी कितने प्रतिशत आये यानि इनकम होती है 52% 20% 11% 40% तो राजिस्तान को जाएगा बाइगा जारा परसेंट जो है इनकम प्राप्त होती है नेक्स्ट कुशन राजिस्तान में पाए जाने वाले खनीज जैसे जिपसम रॉक राइट किस निर्मान में आउशक हैं सिमेंट दराई दवाईयां चीनी रासानी को रूवरक क्या होगा आंसर जल्दी से बताओ तो कैमिकल फर्टिलाइजर यानि रासानी को रूवरक इसका राइट आंसर हो जाएगा राजिस्तान में खनीजों की उत्पादन में राजिस कौन सा इस्तान शंग मरमर की उत्पादन के रूवर के विए प्रमुख्जियले जांसे बरिलियम का उत्पादन किया जाता है उदैपूर जैपूर, नागूर, पाली, तो रिपर, ऑलवर, जुझनू दोस्तों इसका राइट आनसर हो जाएगा कुश्ण, नंमर 39 का एक जैपूर चालीजm worker राजस्टान में तो कुशन नमबर चालीएइस बहुत कम लाइक बढ़ा दी Original love it कुट्शन हुचे सेल गरेता के सबस्क्राक्र-ब्रेफार। भाकतली सहिर करो बहुत अतियंत मैंत्स studiedathon इस्टील ग्रेट चुना पत्तर किस दिले में पाय जाता है जैसल मेर, जोदपूर, अलवर, चितोडगड तो 41 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जैसल मेर राजस्तान में हेलियम गैस कहां मिलती है हेलियम क्या बात है जो प्राकर्तिक तेलों की खोज हो रही है जो यहां पर जो जीवास्म तेलों की खोज हो रही है तो राइट आंसर हो जाएगा यहां पर गुडा मनाली जो है बाड़ मेर के अंदर तो गुडा मलानी बाड़ मेर में यहां पर सबसे पहले जो है तेलों को खोजा गया अबरक नगरी के नाम से जाना जाता है अबरक नगरी किसे कहते हैं टॉक को भीलवाडा को उध्यपुर को चितोडगर को छाप दो जल्दी से कॉमेंट में छाप दीजिए 44 का राइट आंसर हो जाएगा भीलवाडा क्या हो जाएगा कारिये शुरू हुआ तो 45 का राइट आंसर है 29 अगस्त 29 के अंदर जो है सवप्रतम कुरूड ओयल उत्पादन का कारिये शुरू हुआ राजिस्तान तेल रिफाइनरी परियोजनाओं में निम्र में से कौन सा हिस्तेदार नहीं है इन चारों में से जो भी तेल रिफाइनर जो है यह नहीं है बाकि रास्तान सरकार हो जाएगा चीक है पेट्रोलियम कोरोपरेशन लिटेट एच्पी सी एल इंजिनियर्स इंडिया लिमिटेट एई सी ए ईल यह सब हो जाएगा नेक्स्ट कुश्टान में किस जिले में टंगिश्टन पाया जाता है नागूर अजमे ब्लोक्स, टू नॉमिनेशन ब्लोक्स, एवं चार CBM ब्लोक्स सम्मधित हैं, जिपसम पट्टी से, लिगनाइट पट्टी से, पैट्रोलियम अन्वेक्षन से, सुवन पट्टी से, तो 48 का जो राइट आंसर है, वो हो जाएगा पैट्रोलियम अन्वेक्षन, नेक्स्ट, सन 2016 सोला सतरा के उत्पादन के अनुसार, राजस्तान में प्रमुख धात्विक खनीज कौन कौन से हैं, तो ये बहुत अच्छा सवाल है, इस प्रकार के सवाल आपको लेब असिस्टेंट, प्टी दो जार बाइस, राजस्तान पुलिस में देखने को मिलेंगे, 49 का जो अकेला उत्पादक राज्य है, और इसका जो राइट टांसर हो जाएगा, और ये आज के 50 सवाल जो मैंने आपको पढ़ा दिये, लगबक सभी कुशन मैंने आपको पढ़ा दिये हैं, एक बार देख लेते हैं, कोई छूड तो ने गया, हाँ तो सभी कुशन हमने पढ़ ल हैं दोस्तों, लगबक सभी कुशन हमने पढ़ लिए हैं, और मैं आपको बताना चाओंगा, मैं आपको बताना चाओंगा, कि ऐसे रोजाना आपको वीडियोज मिलते रहेंगे, आप लोग बने रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सैसन को जितना ज़्यादा कर सकते हैं, करिए, ठीक है, थोड़ा सा फास्ट पढ़ा रहें, क्योंकि ये प्रिमेर किया जाता है वीडियो, जैसे हम लाइव पढ़ाना इस्टार्ट कर देंगे, तो और आपसे पूल भी दिया करेंगे, बाकी आप अनिकेड में पर जुड़ सकते हैं, रोजाना मेरी कि क्लास होती है, कल सुबह 8 बजे, शांदर लाइव क्लास होने वाली हैं, आप लोग जरूर जुड़ें, क्लास का जो लिंक के डिस्क्रिप्शन में है, अलोग को जन्यून टेन लगा देना, ठीक है, तो इस प्रकार की और वीडियो आती रहेंगी, चैनल को सब्सक्राइब क करें, धन्यवाद.